अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को दबाएं बेल आइकन और देखें वीडियो सबसे पहले आपकी राशी मेश है तो व्यर्थ की बाद हाएं आएंगी भागदोर होगी वेपार में मंदा रहेगा अधिक खर्च होगा कफविकार से परिशान रहेंगे भाई से सुप मिलेगा इस्तरी को कस्ट होगा रिहासों के बाद फोड़ा मंदा दूर कर पाएंगे यात्रा करनी पड़ेगी मास की एक दो नौ से ग्यारा उन्निस बीस उन्तिस तीस तारिक में सजगर हैं मास की वादाओं से बचने के लिए केसर गाणी का लगाएं हनमान चाली सका नित्ते पाठ करें वजन का दस्वा भाग जाओं मेर्ते पानी में बहाएं आपके राशी व्रश है तो आप अपना कारे बदलेंगे इस्ट्री से सुख वर्लाब भी लेगा नेत्रिया सिर में फीला रहेगी खर्च बढ़ जाएगा सुख परती होगी इस्ट्री की चिंता से मन में परिशानी रहेगी धार्मी कारें में मन लगेगा आए कम होगी वे खर्चा आगी महिने की तीन चार बारा देरा इकिस से तेज तारिक में सतर्फ रहें मास की बादाओं से बचने के लिए दुगाओ का असना में करन्याओं को जुमाएं चान्दी के तावीज में साबुत आने चावल के परकर गले में दारा करें आपकी राशी मिधुलने तो मास में वेरत की बाद आएं आएंगी वेमन परिशान रहें उदर विकार से कस्ट होगा अचानक धनलाव होगा सायता मिल जाने की खुशी होगी भाईयों से सुख मिलेगा शत्रु परिशान करेंगे इस तरी को कस्ट होगा वेपार में सुधा दार आएगा 5,6,14,15,21,23 तारिक में सतर करें मास की बादा उन्दे बचने के लिए कन्या जिपाएं चान्दी के धावीज में सावदाने चावल के बरकर गले में धारन करें आपकी राशी कर्क हैं तो मास में आखों में पीड़ा होगी वेक्ति का चिंता से मन परिशान हो विवास से क्रह कलेश होगा वाद विकार से परशान रहेंगे अपमान का भै रहेगा राजी से भी भै हो सकता इस्तिरी से राव होगा सुप समचार मिलेंगे नए कार बनेंगे बादाएं दूर होगी 7,8,16,18,26,28 तारिक में सतर करें मास की बादाउं से बचने के लिए के आपकी राजी सिंग है तो मास में वैपार बंद करेंगे सेहर ठीक रहेगी धन हानी होगी भाईयों से सुप मिलेगा संतान फोकस्ट होगा इस तरी से हानी होगी वै उसकी चिंता सता है वैपार नया करेंगे और हाथ तंग रहेगा मास की एक दो नौ से ग्यारा उनिस बीस 29 तारिक में सतर करें पादाओं से बचने के लिए केसर का दिलक लगाएं हनवान उपास न करें खाना वाँ बैठ कर खाएं जहां बचाएं आपकी राशी कन्या है तो महिने में वास जिवास से बचें कारे बदलने से लाव होगा वात वैक अप विकार से परशान रहेंगे आन लाव होगा यह बस्तू की आनी होगी भाई को गस्त होगा संतान की जिनता रहेंगे इस तीर से सुप मिलेगा इस्थान बदलेंगे वाहन सुप मिलेगा जात्रा से लाव होगा मास की 3-4-12-13-21-20 तारिक में सतर करें बादाओं से बचने के लिए दुबाव करास न दो करें आपकी राशी तुला है तो आपको कोई गुप चंता सताएगी सेह ठीक रहेगी धन लाव होगा पर दुरंथानी हो जाएगी भाई वैसंतान को बश्त होगा नईया में हानी होगी सुप कारियों में खर्च होगा गर्ज लेना पर सकता है 5-6-14-15-24-25 में सतर करें बा जाप करें पीतर की रोटे में गंगा जित्मर कर उठर देशा में रखें आपकी राशी रश्चिक है तो आपका इस्थान पर वर्टन होगा अधिक आर्षेट भी बदलेगा उन्नती होगी पर इस्थान रणभी हो जाएगा करजा चड़ेगा वित्र विरोध करेंगे ग्र पाजां उसे बचने के लिए केसर कदल लगाए चैनि की दाल बैते पांस में पर आएगा आपकी राशी धनुरे तो शत्रो प्रबल होगे मंद परेशान होगा उदर्विकार से कष्ट होगा बाईयों से विरोध रहेगा मित्रों से से योग मिलेगा इस्थीषी से सुख मि दार्मिक कार्यों में रुची रहेगी, फैपार ठीक रहेगा, एक दो, नौ से ग्यारा, उन्निस, बीस, उन्तिस, तीस तारिक में सतर करें, बादाओं से बचने के लिए केसर का तुलक लगाएं, विश्म उपास न करें, वजन का दस्वों बाप जौं, नदी या नहर में ब आपके राशी मकर है तो, हिस्त्री की सिंता सताएगी, वेपार बंदा होगा, स्वास ठीक रहेगा, आर्थिक संकट आएगा, कर्ज लेना पड़ेगा, शत्रू प्रबल होंगे, बाईयों से सुख मिलेगा, हिस्त्री सहय जोग देगी, गुप्त शत्रू सताएगे, वेपा चांदी के लोटे में चांदी के चपोट बड़ा डाल कर गंगा जरी से परें, और कम होने पर पूरा करें, आपके राशी कुम है तो, वेपार में मंदा होगा, मन में चिंता सताएगी, यात्रवा भाव दोड़ होगी, चोट से कस्ट मिलेगा, दन लाव होगा, स्वैजन ह पानी देंगे, भागिदार से विवाद होगा, इस तरी सुप मिलेगा, तरम में रुच्ची बड़ेगी, सुप समचार मिलेंगे, नए संपर्प बनेंगे, पांच, छोदा, पंदा, पंदा, चोविश पच्छी तारिक में सतरक रहें, बादाओं से बचने के लिए केसर का दिलग लगाएं, कौकिट में काज की गूरी रखी, आपकी राशी मीन है तो, चोड़ से कष्ट मिलेगा, धनलाव होगा, वेपार में व्रत्दी होगी, ग्रय कलेश से मन परशान रहेगा, इस तरी से सुप मिलेगा, कहरे में हानी होगी, वेपार में अचानक बादा बादाओं से बचने के लिए विश्मों उपासना करें, गुरु मंत्र का जाप करें, चान्दी के लोटे में गंगाजर भगगर, तर्दिशा में रखें